चीफ आ रहे हैं अफगानिस्तान के 27 तारीख को, 27 जुलाई को वो भारत में लैंड होंगे और उनकी मीटिंग होगी एनएसए AJIT DOVAL साहब के साथ, उनकी मीटिंग होगी जनरल एम एम नरवणे साहब के साथ जो कि आर्मी चीफ हैं, इन सब के साथ मीटिंग होगी।
इंडिया की आर्मी जो है वो दुनिया की बेस्ट आर्मीज में से एक है।
No doubt.
हाँ, इंडिया के जो प्रोजेक्ट्स थे उनको तालिबान आके तबाह कर रहे हैं। अगर मिसाल के तौर पे भारत वहां पे भी अपने सोल्जर्स तैनात कर देता है उनकी हिफाजत के नाम के ऊपर, तो एक, एक, एक इंपैक्ट पड़ेगा। भारत नजर आ रहा है सीधी सीधी गुंडागर्दी कर रहा है तालिबान और ये भारत आमने सामने, और तालिबान की खैर नहीं है।
पैसा नहीं खर्च करना होता, तो लिहाजा अगर भारत 50 मिलियन 100 मिलियन डॉलर खर्च करके अफगानिस्तान की सूरत हाल को इस अंदाज़ में ख़राब रखता है कि उसका बराह रास्त असर पाकिस्तान पे पड़ता है और उसका असर फिर चीन पे भी पड़ता है, चीन के साथ हमारी जो शराकतदारी है, तो ये कोई बड़ी कीमत नहीं है जो भारत अदा
जा रहे हैं। अफगान सदर अशरफ गनी यानी अफगानिस्तान की हुकूमत अपना मुस्तकबिल इंडिया के साथ देख रहे हैं तालिबान के खिलाफ लड़ने के हवाले से। तालिबान के खिलाफ जंग में वो असलहा इस्तेमाल होना है, वो मिलिट्री सपोर्ट इस्तेमाल होनी है जो अफगानिस्तान के आर्मी चीफ एक नई विश लिस्ट के साथ पहुंच रहे हैं। स्पुतनिक के मुताबिक नए आर्मी चीफ अफगानिस्तान के जनरल वली मोहम्मद अहमद ज़ई अगले हफ्ते न्यू दिल्ली का दौरा कर रहे हैं।
अफगानिस्तान में जंग जारी है। अमेरिकी वायुसेना ने कल तालिबानियों के विभिन्न ठिकानों पर हवाई हमले भी किए। इसी बीच अफगानिस्तानी सेना के प्रमुख वली अहमद गई का भारत के दौरे के खबर को सुनकर पाकिस्तानियों की नींद उड़ गई है, क्योंकि पाकिस्तानियों को यह लगता है कि अगर भारत वहां की चुनी हुई सरकार, जो अफगानिस्तान की सरकार है, उसको मदद देना अगर शुरू कर दिया तो फिर तालिबानियों की सरकार अफगानिस्तान में कभी भी नहीं बन पाएगी और पाकिस्तान का सपना धरा का धरा रह जाएगा। क्या है पूरा मामला, आइए आगे समझते हैं।
आर्मी चीफ आ रहे हैं अफगानिस्तान के 27 तारीख को, 27 जुलाई को वो भारत में लैंड होंगे और उनकी मीटिंग होगी एनएसए AJIT DOVAL साहब के साथ, उनकी मीटिंग होगी जनरल एम एम नरवणे साहब के साथ जो कि आर्मी चीफ हैं, इन सब के साथ मीटिंग होगी।
इंडिया की आर्मी जो है वो दुनिया की बेस्ट आर्मीज में से एक है।
No doubt.
अच्छा, वो उनका फौजी सरबराह जो है वो इंडिया जा रहा है मदद मांगने के लिए। इंडिया कोशिश करे, लेकिन इस मामले में किसी खुशफहमी की ज़रूरत नहीं है। इन दी लॉन्ग रन अगर तालिबान आ जाते हैं और इन दी लॉन्ग रन चाहे वो एक मुत्तहिदा हुकूमत का हिस्सा होते हैं, ये याद रखिए कि इंडिया में उनके कनेक्शंस हैं, उनके मजहबी स्कूल ऑफ थाट की वजह से हैं, और वो नौइयत ये नहीं होगी कि कोई आपके हलीफ होंगे।
ठीक,
और ये जो था ना परसेप्शन कि स्ट्रेटेजिक डेप्थ हमें मिलेगी, वो हमें कभी नहीं मिलेगी, हमें तार लगा देनी चाहिए।
पाकिस्तानी जो फालतू में कह रहे हैं ना कि हम, हम बताएंगे, तुम क्या बताओगे यार, तुमसे कोई मिल नहीं रहा, तुमसे कोई नहीं मिल रहा।
ना तुमसे कोई चाहता मिलना। अफगान तुम्हें पसंद नहीं करते, चाहे वो तालिबान के हों चाहे सरकार के, तुमसे कोई नहीं मिल रहा, तुमसे तो अब चीनी भी नहीं मिल रहे। अब जो फैसला होगा काबुल का और इस्लामाबाद का, वो ना इस्लामाबाद में होगा ना काबुल में होगा, वो होगा भाई भारत में फैसला। इंडिया डिसाइड करेगा कि आपकी दर्जा हरारत कितनी बढ़ानी है, ठीक है। अगर हमें हथियार देने हुए हम हथियार देंगे, हम इतने हथियार देंगे, इतने हथियार देंगे, इतने हथियार देंगे कि परमानेंटली वहां पे लड़ाई का माहौल, और वो लड़ाई स्पिल ओवर होगी पाकिस्तान में। बहुत शौक है ना, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, कश्मीरियों से नाता क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। बोलो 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 बोलो, ये सब रिकॉर्डेड है भाई। जो जो तुम लोगों ने बोला था, तराने, बुरहान वानी, ये सब सब नोटेड है, कोई भूला नहीं है इसको, कोई भूला नहीं है, याद है हमको, एक एक चीज नोटेड है और एक एक चीज का हिसाब होगा। बाप का, भाई का, दादा का, सबका बदला लेगा रे तेरा मोदी।
भारत है अपने सोल्जर्स अफगानिस्तान में भेजने जा रहा है या नहीं भेजने जा रहा, सबसे पहला सवाल ये है। अब हाँ, इंडिया के जो प्रोजेक्ट्स थे उनको तालिबान आके तबाह कर रहे हैं। अगर मिसाल के तौर पे भारत वहां पे भी अपने सोल्जर्स तैनात कर देता है उनकी हिफाजत के नाम के ऊपर, तो एक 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 इंपैक्ट पड़ेगा। वजह यह होगी कि फिर तालिबान ये समझेंगे कि ये डायरेक्ट, तो इस फिर जो समझेंगे तालिबान और ये भारत आमने सामने, और तालिबान की खैर नहीं है। ये अहमद ज़ई, वली मोहम्मद अहमद ज़ई साहब आएंगे तो ये सबसे पहला सवाल इनसे यही करेंगे कि खुदा के लिए हमें असिस्टेंस दें, और तालिबान को इस बात का पता भी। भारत नजर आ रहा है सीधी सीधी गुंडागर्दी कर रहा है।
स्टाफ वापस बुला रहे हैं। आपको लगता है कि अफगानिस्तान जिसको गुज़श्ता 20 साल में पाकिस्तान की हुकूमत क्लेम करती है कि एक टेरर लॉन्च पैड के तौर पर इस्तेमाल होता रहा पाकिस्तान के ख़िलाफ़, do you think कि India will still have that leverage अगर तालिबान वहाँ पर आ जाते हैं और वो फिर भी पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस बॉर्डर को पाकिस्तान के इस्तेमाल कर सकेंगे?
देखिए, भारत के कौंसलेट हो ना हो, अफ़गानिस्तान के अंदर उनकी फ़ौज हो ना हो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। मेरा ख़्याल है बीस साल के दौरान उन्होंने काफ़ी अपनी सरमायाकारी कर ली है, काफ़ी अपने ह्यूमन रिसोर्स जिसको कहते हैं, ह्यूमन एसेट्स वो बना लिए हैं।
स्लीपर सेल्स बना लिए हैं,
तो अगर तो वो चाहेंगे अफ़गानिस्तान की सूरत हाल ख़राब रहेगी, काउंटर इंसर्जेंट के तौर पे, राइवल मिलिशिया के तौर पे आ, उनको इमदाद मिलती है और ज़्यादा पैसे नहीं चाहिए होते हैं। जो भी कबायली सरदार होता है, आ, जो गैंग लीडर होता है, उसको तो दो चार मिलियन डॉलर ही चाहिए होंगे ना साल में, क्योंकि उन्होंने तो ग्राउंड ग्राउंड तो इतने पैसा नहीं खर्च करना होता। तो लिहाजा अगर भारत पचास मिलियन सौ मिलियन डॉलर ख़र्च करके अफगानिस्तान की सूरत हाल को इस अंदाज़ में ख़राब रखता है कि उसका बराह रास्त असर पाकिस्तान पे पड़ता है और उसका असर फिर चीन पे भी पड़ता है। चीन के साथ हमारी जो शराकत दारी है, तो ये कोई बड़ी कीमत नहीं है जो भारत अदा करेगा।
अच्छा, ये इन्फ्लक्स जो है इसके बारे में मैं बात करता हूँ, लेकिन पहले मुझे
रशिया कह रहा है कि अफगानिस्तान इंडिया से मिलिट्री सपोर्ट का ख्वाहिशमंद है और एक विश लिस्ट है जिसको लेके अफगानिस्तान में अफगानिस्तान के जो आर्मी चीफ हैं वो अगले हफ्ते इंडिया में जा रहे हैं। अफगान सदर अशरफ गनी यानी अफगानिस्तान की हुकूमत अपना मुस्तकबिल इंडिया के साथ देख रहे हैं तालिबान के खिलाफ लड़ने के हवाले से। तालिबान के खिलाफ जंग में वो असलहा इस्तेमाल होना है, वो मिलिट्री सपोर्ट इस्तेमाल होनी है जो अफगानिस्तान के आर्मी चीफ एक नई विश लिस्ट के साथ पहुंच रहे हैं। स्पुतनिक के मुताबिक नए आर्मी चीफ अफगानिस्तान के जनरल वली मोहम्मद अहमद ज़ई अगले हफ्ते न्यू दिल्ली का दौरा कर रहे हैं और इस न्यू दिल्ली के दौरे में उनकी मुलाकात जिन अहम लोगों से होनी है ज़रा वो सुन ले। Indian army chief general M M Naravane और साथ साथ national security adviser AJIT DOVAL से उनकी मुलाकात होगी। इस मुलाकात में वो असले और मिलिट्री असिस्टेंस से मुतल्लिक रिक्वेस्ट करेंगे कि प्लीज़ हमें मज़ीद असला रिक्वायर्ड है। अभी आपको याद है दस रोज़ कबल की बात है जब ख़बर ये चल रही थी कि कंधार से इंडियन जो डिप्लोमेट्स हैं, कौंसलेट का जो ऑफिस है वो मुंतकिल कर दिया गया, जितना भी अमला था स्पेशल जहाज़ के ज़रिए दिल्ली पहुंचा दिया गया। फिर तीस टन और तीन सौ टन असले की फुटेजेस भी सामने की थी कि स्पेशल प्लेन के ज़रिए अफगान हुकूमत को दिया गया था इंडिया का असला, ताकि वो तालिबान के ख़िलाफ़ इंडियन असले को इस्तेमाल कर। फोर हेलीकॉप्टर, ठीक है, ये एयर स्ट्राइक करता है, जंगी हेलीकॉप्टर है। तालिबान के अड्डों पर, तालिबान के ज़ेर कब्ज़ा इलाकों पर ये हेलीकॉप्टर इस्तेमाल होते हैं जिनको इंडिया ने दिया हुआ है। चीतल चॉपर्स ये इसमें शामिल है जो ऑलरेडी अफगान फौज के पास या अशरफ गनी रजीम के पास इंडिया का असला मौजूद है। मजीद क्या रिक्वायर्ड है जी, वो विश लिस्ट सुन ले जी। अफगान कैडेट्स की ट्रेनिंग ऑलरेडी इंडिया की मिलिट्री एकेडमी के अंदर होती है। अच्छा जी, और इसके अलावा जो दिफाई ज़राए हैं वो बताते हैं कि Afghan army chief armoured vehicles मांग रहे हैं नेक्स्ट वीक में, जो दिल्ली के दौरे में, टैंक्स मांग रहे हैं इंडिया से, और साथ साथ आर्टलरी गन्स मांग रहे हैं, और मिलिट्री हार्डवेयर हार्डवेयर की उनकी डिमांड सामने आई है कि ये लेके Indian army, Afghan army chief India में अजीत डोवल और आर्मी चीफ से मिलने के लिए ये लेके विश लिस्ट लेके जा रहे हैं।
सही है कि अमेरिका ने कई ताबड़तोड़ हवाई हमले अफगानिस्तान में स्थित तालिबानियों के कई ठिकानों पर किया है। यह बात भी सही है कि इसमें तालिबानियों का बड़े पैमाने पर जान माल का नुकसान हुआ है। कहा जाता है कि उनकी कमर ही टूट गई है। यह बात भी सही है कि यह हमला भारत की जानकारी में हुआ है, लेकिन इस बात में तनिक भी सच्चाई नहीं है कि इसमें भारत का जम्मू स्थित एयरबेस यूज हुआ है। यह पाकिस्तान का मात्र प्रोपेगेंडा है, क्योंकि अभी भी पाकिस्तान अपने ऊपर से भारत के किसी भी जहाज़ को उड़ने की इजाज़त नहीं देता है या भारत की ओर से जाने वाले कोई भी जहाज़ पाकिस्तान के ऊपर से नहीं जा सकते। तो पाकिस्तान को ओर से भारत का अफगानिस्तान पहुंचने का तो मामला ही नहीं उठता। दूसरा रास्ता बचता है ईरान के होकर, कि ईरान से होकर भारत के जहाज़ जा सकते हैं वहाँ पर, या कोई दूसरे देश का जहाज़ जा सकता है जो भारत से निकलता हो। लेकिन ईरान में अभी कुछ दिन पहले ही तालिबानियों की एक बैठक हुई थी जिसमें ईरान सरकार के प्रतिनिधि भी मौजूद थे और उसमें भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर भी मौजूद थे। तो इस स्थिति में यह कहना कि अभी पाँच दिन पहले यह बैठक हुई और ईरान अपने स्पेस को यूज करने देगा कि उसके हवाई मार्ग से कोई देश जाकर तालिबानियों पर हमला करे, यह भी बात सही नहीं लगती है। इसलिए इन दोनों को अगर मिला लें और भारत सरकार का अभी तक कोई इस पर प्रतिक्रिया नहीं आया है, इससे लगता है कि यह केवल पाकिस्तान का प्रोपेगेंडा है, भारत के खिलाफ यह प्रोपेगेंडा फैलाया जा रहा है। अब सवाल उठता है कि आखिर यह प्रोपेगेंडा क्यों फैलाया जा रहा है। इसका एक ही कारण है कि अभी भी अमेरिका का पाकिस्तान के साथ एयर स्पेस यूज करने का 2001 का जो करार है, जो जनरल मुशर्रफ के समय हुआ था, वह करार अब भी मौजूद है। पाकिस्तान ने केवल अपने यहाँ एयर बेस देने से इनकार किया है, लेकिन एयर स्पेस यूज करने से इनकार नहीं किया है। यानी कोई बाहर से अमेरिका अगर चाहे तो पाकिस्तान के ऊपर से अपना ड्रोन या मिसाइल फेंक कर किसी दूसरे देश पर हमला कर सकता है। अमेरिका की एक बड़ी पनडुब्बी जो परमाणु हथियारों से लैस है, अरब सागर में मौजूद है। कहा जा रहा है कि संभावना भी व्यक्त की जा रही है कि हो सकता है कि अमेरिका ने यहीं से अपने एरोप्लेन को पाकिस्तान के ऊपर से उड़ाया हो या अब यहीं से ड्रोन से अटैक किया हो। लेकिन पाकिस्तान चूंकि तालिबानियों को नाराज नहीं कर सकता, इसलिए पाकिस्तान में यह प्रोपेगेंडा फैलाई जा रही है कि यह हमला भारत के जम्मू एयरबेस से हुआ है, जिसमें पाकिस्तान माहिर है। हमेशा से ही जब भी कुछ होता है तो यह भारत पर ही इल्ज़ाम लगाता है, लेकिन देर सवेर इसका भी खुलासा हो जाएगा और पाकिस्तान के झूठ का राज भी खुल जाएगा। आज के लिए बस इतना ही।
आप अगर हमसे जुड़ा रहना चाहते हैं तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन भी दबा दें ताकि नई वीडियो की जानकारी तुरंत आप तक पहुंच जाए। धन्यवाद। जय हिंद। आप अगर हमसे जुड़ा रहना चाहते हैं तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन भी दबा दें ताकि नई वीडियो की जानकारी तुरंत आप तक पहुंच जाए। धन्यवाद। जय हिंद।